Hello friends, welcome back to my channel. आज की रेसिपी है छोला और नमकीन पूड़ी। ज़्यादा बातें किए हुए आगे बढ़ते हैं। देखिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए नमक मैंने लिया है और एक चम, एक कटोरा वो प्याज, लहसुन, मटर, तेज़पात, सूखा मिर्च और ये है एवरेस्ट मीट मसाला है। देखिए वही ये हल्दी है एक चम्मच और मैंने गैस पे एक कुकर चढ़ाया है। अब थोड़े देर कुकर को गर्म कर लें। हमारा कुकर गर्म हो चुका है, अब इसमें मैं ऑयल डालूँगी। देखिए मैंने ऑयल भी डाल दिया और थोड़ा ऑयल को गर्म कर लें। अब हमारा ऑयल गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने लहसुन डाला और इसे थोड़ा चला लें कि थोड़ा ब्राउन कलर हो जाए। और इसमें मैंने तेज़पात डाला, ये दोनों को मिला लें और इसमें सूखा मिर्च। अब इसमें जो मैंने प्याज लिया था एक कटोरा, वो भी मैंने मिक्स कर दिया और इसे अच्छे से चला लें। प्याज को थोड़ा ब्राउन कलर लाना है। देखिए बहुत अच्छे से चलाइए कि थोड़ी देर रखना है इसको गैस पे। और मैंने यहाँ पे थोड़ा नमक डाल दिया कि थोड़ा जल्दी प्याज गल जाएगा। देखिए जो मैंने ये प्याज और मैंने ना लहसुन, ये मिर्च को पीस के ये मैंने मिक्स किया था, वो डाला मसाला है, एवरेस्ट मीट मसाला था ये। और मैंने एक चम्मच से नमक भी डाल दिया और हल्दी भी। अब इस सारे चीज़ को मिक्स करेंगे। देखिए हमारा कितना अच्छा फ्राई हो गया है मसाला। बट थोड़ी देर इसको ना मिक्स करते रहेंगे तो ये बहुत अच्छे से पक भी जाएगा। थोड़ा पानी डाल दी हूँ तो अच्छे से ये इसको चलाऊँगी तो भी बहुत अच्छे, चाहे आप पतला या गाढ़ा कुछ भी रस डाल सकते हैं। और उस देखिए बहुत अच्छे से पक गया है मेरा, मतलब अभी मैंने चला रही हूँ, बहुत अच्छा हो गया। तो इसमें मैंने ये जो मटर लिया था वो मैं इसे मिक्स कर दे रही हूँ।
देखिए बहुत अच्छे तरीक़ा से ये हो चुका है। मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया सारा चीज़। यहाँ एक कटोरी पानी डाल दूँगी और इसके बाद तो और अच्छे से पक जाएगा। चाहे आप गाढ़ा रस या पतला रस खाना चाहेंगे, जो खा सकते हैं। मेरा तो थोड़ा पतला हो गया है और इसे कुकर से मैं इसे बंद कर दे रही हूँ। आप कुकर को खोल के देख लें। देखिए मेरा बहुत अच्छे तरीक़ा से ये तैयार हो चुका है छोला हमारा। और अच्छे से इसे मिक्स कर लें। अब मैं इसे एक कटोरी में निकाल सकती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो लिए थे मैंने कटोरा उसमें निकाल दी हूँ। देखिए बहुत अच्छे तरीक़ा से ये तैयार हो चुका है। और मैं इसके बाद मैं नमकीन पूड़ी बनाऊँगी। तो देखिए मैंने नमकीन पूड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है आटा। देखिए मैंने इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लें। एक कुइयाँ बना लिया है मैंने। और जो मैंने कुइयाँ बनाया था उसमें वो तेल मैंने रिफाइन थोड़ा ऑयल ले लिया है तो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने जवाइन मंगरेल भी ले लिया है और इसे अच्छे से मैं मिक्स करूँगी। देखिए यहाँ पे एक चम्मच मैंने नमक भी लिया है और इसे भी मिक्स कर दूँगी उसी में। थोड़े अच्छे से इसे मिक्स कर सकते हैं, चाहे आप दोनों हाथ से करें, चाहे एक हाथ से अच्छे से करेंगे पर। तो देखिए मैं दोनों हाथ से इसे मिक्स कर रही हूँ। दोनों हाथ से करेंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसीलिए मैंने दोनों हाथ से मिक्स किया है। और इसमें मैं थोड़ा अब पानी डाल दूँगी। तो ये देखिए मैंने पानी भी डाल दिया। पानी डाल के मैंने इसे मिक्स कर रही हूँ। थोड़ा इसे मार लेंगे तो बहुत अच्छे से ये पूड़ी बनने में आसानी होगा। ज़्यादा ना ही गाढ़ा, ना ही गीला आटा चाहिए। एकदम मीडियम में रहेगा तो बहुत बेहतर रहेगा। देखिए मैंने यहाँ पे मार रही हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने मार लिया है। हल्का हल्का अभी पूरा नहीं अच्छे से हुआ है। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से हो रहा है मेरा।
देखिए हमारा यहाँ पे बहुत अच्छे से हो चुका है। मेरा सा देख लीजिए, मेरा अब यहाँ पे तैयार भी हो चुका है आटा। अब मैं इसे बना सकती हूँ। देखिए मैं गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा ली हूँ और मैं इसे थोड़े देर तक लिए गर्म कर लूँगी। तो देखिए मेरा कढ़ाई गर्म हो चुका है तो मैंने इसमें रिफाइन तेल ऑयल डाल दिया है और इसको रिफाइन तेल को भी थोड़ी देर गर्म करूँगी। ये हमारा गर्म हो चुका है तो मैं अब आटा जो मैंने साना था उसको गोल गोल कर लूँगी गोला। और उसके बाद ये चौकी है, मैं इसे बेल लूँगी। देखिए मैंने इसे पूरी जैसे बेल लिया है, एकदम गोल है। देखिए देखिए मैं यहाँ पे पूड़ी को डाल रही हूँ और हमारा तेल तो बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है, इसीलिए मेरा पूड़ी भी बहुत अच्छे से पक रहा है। देखिए बहुत अच्छे से हो रहा है, बहुत अच्छे से फूल गया है मेरा पूड़ी, आप लोग देख सकते हो। देखिए मैंने इसे पलट दिया, देखिए कितने अच्छे से मेरा कलर में भी चेंज हो चुका है। मुझे तो नमकीन पूड़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगा, आप लोग भाई बना के खा सकते हो, आप लोग कैसा लगेगा और उसके बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ये देखिए मैंने दूसरा भी पूड़ी बेल लिया है और इसमें डाल दिया। ये भी पूड़ी मेरा बहुत अच्छे तरीक़ा से तैयार हो चुका है। देखिए मैं इसे भी पलट लूँगी। देखिए मेरा दो ये भी कलर बहुत अच्छे से हो गया है। देखिए मैंने पूड़ी को निकाल लिया और यहाँ पे छोला को मैं इसमें जो बनाया था इसमें मैं मिक्स कर रही हूँ प्याज और एक चम्मच थोड़ा नमकीन। स्वादिष्ट लगता है ये सब डाल देंगे तो। देखिए और मैं एक चम्मच दही डाल दूँगी। ये सब मिक्स करके खाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। हमारे पास धनिया पत्ता नहीं था, नहीं तो वो भी डाल देती और ये सब मिक्स करके बहुत अच्छा लगेगा। दही भी डाल के मैंने खाया तो बहुत ही अच्छा लगा, टेस्टी था। और नमकीन पूड़ी और छोले के साथ तो और ही टेस्टी लगा मुझे। ठीक है, ओके बाय फ्रेंड्स। मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें। ओके ठीक है, bye friends, okay bye bye.